हेलो गाइस, तो ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप प्ले स्टोर से किसी भी ऐप का लिंक कैसे कॉपी कर सकते हैं या फिर आपके कोई फ्रेंड को कैसे शेयर कर सकते हैं। तो गाइस, इसकी ज़रूरत हमें कब पड़ती है? अगर आप यूट्यूबर है तो अगर आप कोई ऐप के बारे में वीडियो बना रहे हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लगाना है तो ज़रूरत पड़ेगा, या फिर आपके कोई फ्रेंड को उसका लिंक शेयर करना है तो उसको ज़रूरत पड़ेगा। चलिए गाइस, मैं हूं Altaf Chauhan और आप देख रहे हैं टेक्निकल टिप्स। चलिए मैं आपको अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे ले चलता हूँ। हेलो गाइस, तो हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। आपको प्ले स्टोर से किसी भी ऐप का लिंक कैसे शेयर करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए पहले हम अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी ऐप सिलेक्ट कर लेना है। देखिएगा इसमें स्नैपचैट को सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद में ये आपको ये सर्च और थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा। ये थ्री डॉट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। ये दो में से आपको शेयर का ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। देखिए गाइस, ऊपर लिंक आ ही चुका है ऑलरेडी और उसके बगल में आपको कॉपी करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। पर गाइस, अगर आपके डिवाइस में नहीं आ रहा है कोई बात नहीं, यहाँ पर पहले कॉपी लिंक का ऑप्शन आ भी जाता था ये ऑप्शंस में, पर अभी नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं है गाइस। आपको सिंपली करना क्या है, ये मैसेज पे क्लिक कर देना है और किसी भी कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए गाइस, ये हमारा जो लिंक है वो जनरेट हो चुका है। ये ऐप का ये लिंक है, यहाँ पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट और कर लेना है और ये कॉपी कर लेना है। ये कॉपी हो चुका है गाइस। अब इसको मैं सेंड करके आपको दिखा देता हूँ, ये लिंक ओपन करके भी दिखा देता हूँ। चलिए गाइस, तो हम आ चुके हैं व्हाट्सएप पर। ये मेरे भाई का ये व्हाट्सएप है, इस पर मैं देखिए ये paste करना है आपको। ये paste हो चुका है और इस पर हम क्लिक करके देख लेते हैं ये ओपन हो रहा है स्नैपचैट या नहीं। हाँ गाइस, तो स्नैपचैट हो चुका है। देखिए गाइस, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अपने भाई को सब्सक्राइब करें और थैंक्स फॉर वॉचिंग।